हाई दोस्तों ताइवान की कमपनी एसूस ने जो है अपना क्रोम बुक लैप्टव भारत में लॉंच कर दिया है इसे क्रोम बुक CX1101 नाम दिया गया है इसमें इंटेल का सेलेराउन N4020 ड्योल कोर प्रोसेसर दिया गया है साथ में 4GB की RAM और 64GB का स्टॉलिट स्टेट EMMC स्टोरेज भी दिया गया है एसूस क्रोम बुक CX1101 की कीमत जो है फ्लिप कार्ड पर 19,999 रुपई रखी गई है और फ्लिप कार्ड पर आप इसे 15 से 21 डिसेंबर तक जो है इंटोड़क्टरी ओफर के तहट 18,990 रुपई में खरी सकते है इस पर जो है यूजर्स को SBI बैंक कार्ड पर EMI टांजिक्शन पर 6 महिने तक का जो है नोकोस्ट EMI भी मिल सकता है साथ में 10% का इंट्रेस डिसकाउंट जो है आपको मिलेगा हैसूस में जो है सेटमेंट में कहा है कि एजुकेशन और एंटरप्राइजिस मार्केट डेश में तेजी से बढ़ रहा है और इसमें जो है उसी तरह के कॉस्टिमर को जो है ध्यान में रखके इसे बनाया गया है यह रिमोट वर्किंग और हाइबिट लर्निंग एंवार्मेंट में काम करेगा इसमें जो है अन्दी गो लाइस पैल के लिए डिजाइन किया गया है और यह travel requirement के हिसाब से durable है और इसके features भी solid है इसे जो है इसका जो anti-glare HD display जो है 180 degree lay flat capable hinge के साथ में आता है और इसे 30 हर बार open और close life cycle के तरह जो है test किया गया है और यह जो है military gear इसमें मिला है इसमें HD camera भी दिया गया है इसके अलावाज में stereo loudspeaker इसमें dual band, Wi-Fi 5 और Bluetooth 5.2 मिलता है और एक 42Wh की battery मिलती है और साथी में 45W का USB Type-C fast charger के साथ में आता है तो अगर आपका जो budget जो है 20,000 के अंदर होगा तो Asus Chromebook CX1101 आपके लिए लेतर option हो सकता है जो like, share और subscribe ज़रू करें